Hello everyone, welcome to Yes Academy. आज इस वीडियो में बदले शहरों के नाम के बारे में जानेंगे, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। बहुत सारे शहरों का नाम 2020 में बदला गया है, उनके सभी को जानने वाले हैं, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये क्वेश्चन करंट अफेयर में जरूर कवर किया जाएगा। आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, हर एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिए, क्योंकि एक क्वेश्चन आप लोग के एग्जाम में आए तो आसानी से बन जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कवर किए गए हैं और सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, क्योंकि और लोग चैनल से जुड़ सके, अपने एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा सके। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के अयोध्या हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? यदि आप लोगों को किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो आप लोग कमेंट करके आंसर जरूर बताइए, इससे आप लोगों का टेस्ट हो जाएगा। पहला क्वेश्चन क्या होगा इसका आंसर? ऑप्शन ए, अयोध्या हवाई अड्डे का नाम बदलकर मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम हवाई अड्डा कर दिया गया है, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। ये हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश में। क्वेश्चन में पूछ लिया जाएगा मर्यादा पुरुषोत्तम श्री हवाई अड्डा कहाँ पर स्थित है, आप लोग को बताना है उत्तर प्रदेश में। ऐसे क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, कर्नाटक सरकार ने हुबली रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया है? इसका सही उत्तर हो जाएगा श्री सिद्धेरुद्दा स्वामी जी। ऑप्शन बी आप लोग का सही उत्तर होगा। आप लोग को ध्यान रखना है, चाहे आप लोग कॉपी में नोट डाउन करते जाइए, क्योंकि ये टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, कर्नाटक सरकार ने हावेरी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर किसके नाम पर किया है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए महादेवप्पा मैलोरा के नाम पर। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग यानी जहाज रानी मंत्रालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा option B ministry of ports shipping and waterways. Option B यानी आप लोगों का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, रक्षा अध्ययन एवं विश्लेषण संस्था का नाम बदलकर किसके नाम पर कर दिया गया है? ये कर दिया गया है option D Manohar Parrikar. Option D आप लोगों का राइट आंसर होगा। आप लोगों को बता दूं, यह वीडियो को आप लोगों के एग्जाम का पॉइंट ऑफ व्यू से या आप लोगों के यूजफुल हो और वीडियो पसंद आ रहे हो तो वीडियो को लाइक आप लोग जरूर कीजिए। चलिए वेट कर लेते हैं। आप लोग जितने भी लोग अभी तक लाइक नहीं किए, वीडियो को आप लोग फटाफट लाइक कर दीजिए और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह की नई वीडियो आप लोग को मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोहतांग सुरंग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
रोहतांग सुरंग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? ये रखा गया है अटल सुरंग। ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। अब बात आई है रोहतांग सुरंग, क्योंकि बहुत ही न्यूज में थी तो इसके बारे में कुछ जान लेते हैं फैक्ट। रोहतांग सुरंग कहाँ पे स्थित है? हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। और इसकी तो टोटल अटल सुरंग की बात की जाए, ये एचपी में यानी हिमाचल प्रदेश में स्थित है। इसकी टोटल लंबाई है 9.02 किलोमीटर। आप लोग कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि ये भी पूछा जाएगा, क्योंकि रोहतांग सुरंग बहुत ही न्यूज में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 है, प्रवासी भारतीय केंद्र का नया नाम किसके नाम पर रखा गया है? किसके नाम पर रखा गया है? क्वेश्चन नंबर 8 आप लोग को बताना है। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, सुषमा स्वराज भवन के नाम पर रखा गया है। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 है, रेलवे सुरक्षा बल यानी rpf का नाम बदलकर क्या रखा गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन तो आप लोग के आरआरबी एनटीपीसी ग्रुप डी में जरूर डाला जाएगा किसी न किसी शिफ्ट में। इसका राइट आंसर क्या होगा आप लोग बताइए। इसका राइट आंसर होगा भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। शॉर्टकट में बोले तो इसको कर दिया गया है यानी आर पी एफ एस कर दिया गया है। आप लोग को ध्यान रखना है शॉर्ट फॉर्म पूछे तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट टेन है, ट्रेन 18 का नाम बदलकर क्या रखा गया है? ट्रेन 18 का नाम बदलकर क्या रखा गया है? इसका रखा गया है, इसको सबको पता होगा, Vande Bharat express. Option C आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन सी आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, राष्ट्रीय राजमार्ग N H seven zero three A A का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? ये रखा गया है गुरु अर्जुन देव के नाम पर। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। आप लोग को पता होगा गुरु अर्जुन देव कौन थे? सिखों के प्रथम गुरु। कौन थे? सिखों के प्रथम गुरु थे, आप लोग को याद रखना है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, उत्तर प्रदेश में मुडवाडीह रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? ये क्वेश्चन तो यूपी के किसी एग्जाम में पूछा गया था। इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा बनारस। बनारस स्टेशन का पूरा नाम क्या था? मुडवाडीह रेलवे स्टेशन, आप लोग को याद रखना है। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। चलिए आप लोग कमेंट करके बताइए कि उत्तर प्रदेश की राज्यपाल का क्या नाम है। आप लोग से बेसिक क्वेश्चन पूछते हैं, उत्तर प्रदेश की राज्यपाल का क्या नाम है? सीएम तो सभी लोग बता देंगे, सबको पता होगा, लेकिन राज्यपाल नहीं पता हो, राज्यपाल आप लोग कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30 है, गोरखपुर एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? ये रखा गया है महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option A. Next question है, हैवलॉक द्वीप का नाम बदलकर क्या रखा गया है?
ये रखा गया है स्वराज द्वीप। ऑप्शन डी आप लोग का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, ग्वालियर चंबल एक्सप्रेसवे का नया नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? ये रखा गया है अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पर। ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मानव संसाधन विकास मंत्रालय यानी एम एच आर डी का नाम बदलकर क्या रखा गया है? ये रखा गया है शिक्षा मंत्रालय। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर किसके नाम पर रखने की मंजूरी दे दी गई है? ये दी गई है नाना शंकर सेठ के नाम पर। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन है, किस राज्य के चिड़ियाघर का नाम बदलकर स्वतंत्रता सेनानी अशफाक उल्ला खां के नाम पर रखा जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसका राइट आंसर क्या होगा? उत्तर प्रदेश। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option A. नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, राष्ट्रीय वित्तीय प्रबंधन संस्थान यानी एन आई एफ एम का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? ये रखा गया है अरुण जेटली के नाम पर। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस शहर के सिटी चौक का नाम बदलकर भारत माता चौक कर दिया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन जरूर आप लोग एग्जाम में पूछा जाएगा। इसका राइट आंसर होगा जम्मू। जम्मू के सिटी चौक का नाम बदलकर भारत माता चौक नाम रख दिया गया, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। आप लोग को ध्यान ध्यान रखना है या कॉपी में नोट डाउन जरूर करते जाइए, बार बार बोल रहा हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन आप लोग एग्जाम में जरूर पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, किस शहर के सर्कुलर रोड चौक का नाम बदलकर अटल अटल जी चौक कर दिया गया है? कौन से चौक का? सर्कुलर रोड चौक का। कहाँ पे स्थित है? ये जम्मू में स्थित है। आप लोगों को रखना है, ऑप्शन बी आप लोगों का राइट आंसर दिया है, ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, किस मेट्रो का नाम राजा भोज के नाम पर रखने की घोषणा की गई है? ये रखी गई है भोपाल मेट्रो की। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? भोपाल मेट्रो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली के बाबर रोड का नाम क्या रखा हो गया है? क्या हो गया है? पंद्रह अगस्त मार्ग हो गया है, नहीं ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर twenty two, twenty four sorry, विश्व के सबसे बड़े स्टेडियम मोटेरा स्टेडियम का नाम क्या रखा गया है? मोटेरा स्टेडियम कहाँ पे स्थित है? गुजरात में। आप लोग को याद रखना है, गुजरात में स्थित है। कहाँ पे? गुजरात में। किसके नाम पर रखा गया है? सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम पर। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, बोगीबील पुल का नाम बदलकर क्या रखा गया है?
क्या रखा है? अटल सेतु रखा गया। ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। तो ये रहा आज का 25 क्वेश्चन। चलिए आप लोगों से एक बेसिक क्वेश्चन पूछते हैं जो बहुत ही एग्जाम में पूछा जाता है। बोगी पुल पुल जो है अटल सेतु पुल किस राज्य में स्थित है? कमेंट बॉक्स में बताइए। किस राज्य में स्थित है कमेंट बॉक्स में बताइए। देखते हैं कितने लोग एक क्वेश्चन कर पाते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और जो लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं, चैनल को आप लोग फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के नए वीडियो पाने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।